Hi friends, myself Dr Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक कंडीशन एक्सप्लेन करूँगी जिसका नाम है peptic ulcer. मैं आपको बताऊँगी कि ये क्या होता है, इसमें क्या-क्या सिम्टम आते हैं, इसके कॉज क्या है और साथ ही साथ कुछ homeopathic medicine जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आखिर peptic ulcer क्या होता है, तो ये एक तरीके का ओपन सोर्स है जो पर्सन को स्टमक के अंदर हो सकता है या फिर ये पर्सन को स्मॉल इंटेस्टाइन के अपर पोर्शन में हो सकता है। peptic ulcer दो टाइप के होते हैं, जैसे कि एक तो stomach ulcer होता है, एक ड्यूडेनल अल्सर होता है। किसी भी पर्सन को अगर peptic ulcer होता है तो उसके मल्टीपल रीज़न हो सकते हैं, लेकिन जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट रीज़न है वो है एक इन्फेक्शन जो एच पाइलोरी नाम के बैक्टीरिया की वजह से होता है। इसके अलावा अगर आप एनसेड मेडिसिन का यूज़ करते हैं तब भी आपको ये कंडीशन हो सकती है। स्ट्रेस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रीज़न है। अगर आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, बहुत ज़्यादा आप टेंशन में रहते हैं, तब भी आपको peptic ulcer होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अब मैं आपको इसके सिम्टम बता देती हूँ कि अगर किसी पर्सन को peptic ulcer हुआ है तो उसमें आपको क्या-क्या symptoms दिखाई देंगे। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सिम्टम यही है कि पर्सन को पेट में बहुत ज़्यादा दर्द होने लग जाता है, उनको बर्निंग स्टमक पेन होता है, ऐसे पर्सन को फुलनेस की फीलिंग आती है, उनको ब्लॉटिंग जैसा फील होता है, उनको पेट फूला फूला सा लगता है, बेल्चिंग होने लग जाती है। ऐसे लोग जब भी कोई फैटी फूड को खाते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा इंटॉलरेंस फील होने लग जाता है, वो उसको ईजीली डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं। इसके अलावा ऐसे पर्सन को हार्ट बर्न की कंप्लेन होना, चेस्ट में बहुत ज़्यादा जलन होने लग जाता है, इनको नोजिया जैसा फील होता है, इनको कई बार वॉमिटिंग भी होने लग जाती है और वॉमिटिंग में ब्लड भी आ सकता है। कुछ सीवियर केसेस में ऐसा देखा जाता है कि पर्सन का जो स्टूल है वो डार्क कलर का हो सकता है। ऐसे पर्सन को ब्रीदिंग में डिफ़िकल्टी और कई बार उनका जो वेट है वो गिरने लग जाता है। अब मैं आपको इसका कॉज बता देती हूँ कि आखिर क्या रीज़न है किसी पर्सन को peptic ulcer होने का। तो इसका फर्स्ट इंपॉर्टेंट रीज़न है इन्फेक्शन। अगर आपको हेलिकोबैक्टर पाइलोरी बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हुआ है तो आपको ये कंडीशन होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसके अलावा अगर आप बहुत ज़्यादा पेन किलर्स का यूज़ करते हैं तब भी आपके चांसेस हाई होते हैं कि आपको इन फ्यूचर peptic ulcer हो जाए। अब मैं आपको इसके रिस्क फैक्टर बता देती हूँ कि आखिर कौन-कौन से लोग सबसे ज़्यादा रिस्क में होते हैं जिनको peptic ulcer होने के चांसेस होते हैं। जैसे कि अगर कोई पर्सन बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करता है या फिर बहुत ज़्यादा अल्कोहल का यूज़ करता है तो उनके चांसेस बढ़ जाते हैं कि उन्हें peptic ulcer हो जाए। इसके अलावा अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हैं या फिर आप बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाना खाते हैं तब भी आपके चांसेस बढ़ते हैं कि आपको अल्सर होने लग जाए। अब मैं आपको कुछ homeopathic medicine बता देती हूँ जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो मेडिसिन जैसे कि आप क्रोटेलस थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं, आप ग्रेफाइटिस थर्टी मेडिसिन या फिर आप अर्जेंटम नाइट्रिकम थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। ये सारी की सारी मेडिसिन आपको फोर फोर ड्रॉप दिन में दो बार डायरेक्ट अपने टंग के ऊपर यूज़ करना होगा।
सो फ्रेंड्स, ये था peptic ulcer. मैंने आपको बताया कि ये क्या होता है, इसमें क्या क्या सिम्टम आते हैं, इसके कॉज क्या है और साथ ही साथ कुछ homeopathic medicine जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.